ओके लीडीज एंड जेंटलमेंट तो आज एक डाउट आया है तो डाउट या है कि वाइफ ने दूश्य शादी परफॉर्म कर लिया है तो अब कहां गया काईदा और कानून ठीक है तो ऐसे कमेंट्स आते हैं से बहुत सारी कॉशन होते हैं तो देखो मैं आपको पता दू क्या होता है कोई भी क्राइम है ना वो जब तक क्राइम नहीं है जब तक वो ना कोट की नजरों में ना पहुचे अब मालो मैं हापे हूँ तो एक इसी का मडर कर दूँ या फिस मैं किसी को मार पीट कर दूँ ठीक है और वो परसन आवाज ना उठाए कोट तक तो वो क्राइम नहीं है जब तक ठीक है अगर उसने मालो जूटा भी केस कर दे कि इसने में को ऐसा से गिया है तो वो क्राइम हो गया तो क्राइम की कैटिगरी में आ गया तो कहने का मतलब यह कि कौज of action अराईज होना चाहिए और इसकी complain होनी चाहिए तीक है अब आपको क्या क्या लगता है कि इंडिया में रेप नहीं होते हैं बहुत सारे रेप होते हैं बस वो जो file होते है न वो बहुत कम होते हैं तो इसका मतलब यह तो नहीं कि अब रेप नहीं हुआ, क्राइम तो हो है वह असल में, लेकिन वह जब तक कोट के सामने नहीं आयेगा, तब तक वह क्राइम माना नहीं जाएगा, अब क्राइम नहीं माना जाएगा तो फिर कोई रिजल्ट नहीं आएगा, रिजल्ट नहीं आ तो आपको क्या करना अगर आपके साथ ऐसी घटना हो गई है कि आपके जो ज़च्बेंड ने या वाइफ ने शादी परफॉर्म कर लिए तो आपको क्या करना एक एड़ोकेट हैर करने है उसको बोलने 4.94 का मुकदमादायर करना है तो अपने आप सारा कुछ कर देगा तो आ पायमों तब बनेगा जब वो कोट के आगे आएगा, तभी तो आपको न्याय मिलेगा. अब ऐसे तो पीछे से तो पता नहीं क्या होता है, पीछे से तो किसी का भी मडर कर दो, किसी का मिलेप कर दो, ठीक है? तो ऐसे कुछ निया, आपको कूट जाना पड़ेगा, अगर आपकी वाइफ ने शादी किया है, या आजबेट ने शादी किया है, जो भी कुछ भी है, आपको एकसल लेना पड़ेगा, तो तब जाके पंश्मेंट होगी, नहीं, लोग, लोग, लोग को कोश्ट है, कि बही, मतलब लो तो ऐसा बना दिया ये नहीं होता हो उने तब ही करना पड़ता है आप कंप्लेंड करोगे तब ही तो जाके होगा तो करिए आप और में आए लीजी है तो आप इसके लिए बाए